हूर यानी एक ऐसी अनछुई लड़की जिसकी खूबसूरती आम इंसान की सोच से भी परे हो।
एक नहीं, दो नहीं, 72 हूरें, 72 हूरें।
क्या हूर और आतंकवाद का भी कोई कनेक्शन हो सकता है? दुनिया में आतंकवाद पहले भी रहा है और आज भी है, और आगे हालात बदलेंगे, फिलहाल ऐसा सोचना भी मुश्किल है। आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए आतंकवादी चाहिए और आतंकवादी बने बनाए नहीं मिलते, पैदा नहीं होते, उन्हें बनाना पड़ता है। युवाओं के दिमाग में जिहाद नाम की खाद डालनी पड़ती है, उन्हें धर्म की कट्टरता से सींचना पड़ता है, उन्हें ये सिखाना बताना पड़ता है कि अगर जन्नत चाहिए तो वही करो जो वो कहते हैं। उनको तमाम तरह के लालच दिए जाते हैं। उन्हें बताया जाता है कि अगर खुदा की खिदमत में जिंदगी लगा दी जाए और उसी के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी जाए तो जन्नत नसीब होती है, जहां स्वागत के लिए पलके बिछाए खड़ी होती हैं हूरें। जी हाँ, हूरें, वो भी एक या दो नहीं बल्कि 72 हूरें। और इसी के साथ एक मर्द में 40 मर्दों के बराबर ताकत भी आ जाती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दें कि हम ना तो किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं और ना ही किसी तरह का व्यंग कस रहे हैं। वीडियो में बताई गई बातें तथ्यों पर आधारित है, तो जरा सोच कर देखिए। एक बार को तो किसी को आतंकवाद के जाल में फंसाने के लिए ये एक बड़ी अजीब और सस्ती सी तरकीब लगती है, लेकिन सच ये है कि सालों से युवाओं को आतंकवाद के जाल में फंसाने के लिए हथियार के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। डायरेक्टर संजय पूरन सिंह चौहान इसी टॉपिक पर 72 हूरें लेकर के आए हैं। ये वीडियो फिल्म 72 hoorain का रिव्यू नहीं है, बल्कि ये रिव्यू से भी कहीं आगे है। तो चीजों को बेहतर तरीके से समझने के लिए बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से अंत तक।
सबर कर, सात आसमानों से जमीन पर आने में टाइम लगेगा कि नहीं?
इनकी लाशों को समंदर में फेंक दूंगा।
ओए सुनो काके, धमाके में कत्ती काफर मारे मैंने, वो सब जाया हो जाएगा।
हम इस फिल्म पर बात करें इससे पहले बात करते हैं एक वायरल वीडियो की। आज से लगभग एक साल पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें एक मुस्लिम महिला पत्रकार एक मौलाना से इंटरव्यू में पूछती है कि अगर मर्दों को जन्नत में 72 हूरें मिलेंगी तो औरतों को क्या मिलेगा। इस सवाल का जवाब मौलाना साहब के पास भी नहीं होता। वो तमाम तरह का कुतर्क देते हैं, लेकिन इस कोशिश में वो हंसी के पात्र बन जाते हैं। अब बात करते हैं फिल्म की। फिल्म की शुरुआत ही मौलाना सादिक के उपदेश से होती है, जिसमें वो बताते हैं कि जिहाद का रास्ता उन्हें सीधे जन्नत ले जाएगा और वहां उन्हें 72 हूरें इनाम में बख्शी जाएंगी। इसके बाद कहानी मुंबई पहुंचती है, जहां एक टावर पर हाकिम और बिलाल की आत्माएं चढ़ी हुई हैं। वे गेटवे ऑफ इंडिया पे बम ब्लास्ट कर चुके हैं और मौलाना के बताए रास्ते के हिसाब से जन्नत में जाने का इंतजार कर रहे हैं। दिन गुजरते जाते हैं, वो जन्नत पहुंच पाते हैं या नहीं, उन्हें जन्नत में 72 हूरें मिलती हैं या नहीं, ये सब आप फिल्म देखकर ही जाने तो बेहतर है। डायरेक्टर संजय पूरन ने इस गंभीर और बेहद संवेदनशील विषय को बहुत मेहनत और पूरी ईमानदारी से पर्दे पर उतारा है। उन्होंने इस बात का पूरा ध्यान रखा है कि किसी की भी भावनाओं को चोट पहुंचाए बिना ही अपनी बात को लोगों तक पहुंचा दी जाए। फिल्म पूरी ब्लैक एंड व्हाइट में है। हाँ, कहीं कहीं कुछ दृश्यों में किसी किसी सब्जेक्ट को कलरफुल दिखाया गया है। जैसे जब हाकिम और बिलाल एक होर्डिंग पर बैठे होते हैं तो उनके सामने से गुजरा जहाज रंगीन होता है। ऐसे गेटवे ऑफ इंडिया के सामने गुब्बारे दिखते हैं जो रंगीन हैं। ऐसा शायद इसलिए कि गुब्बारे हम सबके जीवन में खुशियों का प्रतीक होते हैं। फिल्म में कुछ ऐसे सीन हैं जिन्हें देखकर सिहरन पैदा हो जाती है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ब्लास्ट का सीन ऐसा ही एक सीन है जिसके लिए एक ऐसा माहौल बनाया गया है कि दर्शकों को लगता तो है कि कुछ बड़ा हो चुका है, लेकिन क्या वो बाद में पता चलता है। बस से हर कोई कौतूहल से बाहर झांक रहा है, लोग हैरान हो रहे हैं। कैमरा धीरे धीरे आगे बढ़ता है और एक महिला खिड़की से उल्टी करती हुई दिखाई देती है और इसके बाद दिखता है धुएं का आसमान छूता गुबार। लाशें बिछी हुई हैं, जहां तहां पड़े बदन के चीथड़े और मांस के लोथड़े बम धमाके की खौफनाक कहानी बयां कर रहे हैं। इसी बीच दिखता है कटा पड़ा पैर का पंजा जिस पर मक्खी भिनभिना रही है। पूरी रंगहीन स्क्रीन पर कटा पड़ा वो रंगीन पंजा दिल दहला देता है। वहीं एक लाश के हाथों की हिलती उंगलियां दिमाग के तंतुओं को झकझोर देती हैं। फिल्म पूरी तरह से हाकिम और बिलाल पर केंद्रित है, लेकिन दोनों किरदार एक दूसरे से अलग हैं। इसका खुलासा तब होता है जब बिलाल एक गर्भवती महिला को देखकर हाकिम से कहता है कि गर्भ में पल रहा बच्चा उससे कुछ पूछ रहा है जिसका जवाब उसके पास नहीं है। फिल्म शुरू में ही ये संदेश देती है कि जन्नत पैदा होने के बाद मिलती है, ना कि मरने के बाद। फिल्म में एक सीन है जहां दोनों आत्माएं रात में एक सुनसान सड़क पर घूम रही होती हैं। रास्ते में उनका सामना कुत्तों से हो जाता है। कुत्ते उन्हें देखकर ही दौड़ा लेते हैं। दोनों अपनी जान बचाकर भागते हैं और एक बड़े से डस्टबिन में घुस जाते हैं, लेकिन यहाँ भी उन्हें चूहे नोचने लगते हैं। शायद डायरेक्टर इस सीन के जरिए दिखाना चाहते हैं कि मौत के बाद भी बुरे कर्म आपका पीछा नहीं छोड़ते। यही वजह है कि बम ब्लास्ट करके जो जन्नत और 72 हूरों के ख्वाब देख रहे थे और खुद को सड़ांध मारते कूड़े के टीले पर पाते हैं। आज के समय में जब हर दूसरी तीसरी फिल्म 3D में रिलीज हो रही है, ऐसे में ब्लैक एंड व्हाइट फिल्में बनाना ही बहुत बड़े जिगरे का काम है, लेकिन डायरेक्टर ने ये रिस्क लिया है। फिल्म का सबसे मजबूत पहलू है उसकी एडिटिंग, जिसके चलते ये फिल्म महज 80 मिनट में दिल और दिमाग पर अपना छाप छोड़ जाती है। फिल्म के एडिटर भी संजय पूरन सिंह ही है। इसके दमदार सीन और जानदार डायलॉग फिल्म की जान है। फिल्म के 95% से ज्यादा हिस्सों में हाकिम और बिलाल के ही डायलॉग हैं। ऐसे में फिल्म के उबाऊ हो जाने का खतरा भी था। कहीं कहीं ऐसा लगता भी है कि अब ज्यादा हो रहा है, लेकिन तभी कुछ ऐसा हो जाता है जो चौंका देता है। अगर हम फिल्म के डायरेक्टर संजय पूरन सिंह चौहान की बात करें तो 2009 में इन्हें इनकी पहली फिल्म लाहौर के लिए ही बेस्ट डेब्यू फिल्म का नेशनल अवार्ड मिला था। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि फिल्म 72 hoorain का प्रीमियर साल 2019 में ही हो गया था। उस साल गोवा में हुए International Film Festival of India में इसका प्रीमियर हुआ था। फिल्म ने यहीं ICFT UNESCO Gandhi medal भी जीता था। यही नहीं, इस फिल्म के लिए संजय पूरन सिंह को साल 2021 में बेस्ट डायरेक्शन के लिए नेशनल फिल्म अवार्ड भी मिल चुका है। हालांकि फिल्म की रिलीज से पहले फिल्म के विषय को लेकर विवाद भी हुए थे। कश्मीर फाइल्स और केरल स्टोरी के बाद इस फिल्म को भी कुछ लोगों ने प्रोपेगेंडा फिल्म ही बताया। ट्रेलर रिलीज के बाद ही फिल्म विवादों में तब आ गई जब मीडिया में ऐसी खबरें आई कि फिल्म के ट्रेलर को सेंसर बोर्ड ने सर्टिफिकेट देने से मना कर दिया है। हालांकि बाद में सेंसर बोर्ड ने इन खबरों का खंडन किया। फिल्म रिलीज से पहले विवाद की आशंका को लेकर फिल्म के प्रोड्यूसर अशोक पंडित के घर सुरक्षा भी बढ़ा दी गई थी। लेकिन पहले दिन फिल्म में किसी विवादित तथ्य या कथ्य की चाह में थिएटर पहुंचे लोगों को मायूसी ही हाथ लगी। असल में फिल्म में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे कहीं से विवादित कहा जा सके। फिल्म में किसी भी तरह की अनावश्यक भाषणबाजी से बचा गया है। फिल्म में तमाम जगह दृश्यों के माध्यम से बहुत कुछ कह दिया गया है, चाहे वो रेलवे ट्रैक पर आत्महत्या करने जा रही लड़की हो या फिर गेटवे ऑफ इंडिया पर धमाके बाद जली पड़ी बेबी ट्रॉली जिसमें कुछ समय पहले एक बच्ची थी, या फिर आखिरी का वो सीन जब हाकिम और बिलाल दोनों एक टावर पर मुंह लटकाए बैठे होते हैं। फिल्म का हर सीन, हर डायलॉग कुछ कहता है, हमको बार बार झकझोरता है। हाकिम का रोल निभा रहे हैं पवन मल्होत्रा और बिलाल का रोल निभा रहे हैं आमिर बशीर, जिन्होंने किरदारों को एकदम से जीवंत कर दिया है। हालांकि यहाँ भी बाजी पवन मल्होत्रा ही मार ले जाते हैं। अब पवन मल्होत्रा कितने बड़े एक्टर हैं ये सब तो आप जानते ही हैं। आमिर कई बार गहरी बात को भी बिना भाव के सपाट तरीके से बोल जाते हैं, जबकि पवन के एक्सप्रेशंस चौंकाते हैं। रेलवे ट्रैक पर दोनों की बहस में आमिर वो स्पार्क नहीं पैदा कर पाते जिसकी वहां जरूरत थी। बाकी किरदारों के लिए कुछ खास था ही नहीं। लेकिन फिल्म के साथ एक समस्या है। अव्वल तो ये नहीं लगता कि ये भीड़ के लिए बनाई गई है, ना ही भीड़ को ऐसी गंभीर विषयों में खासी दिलचस्पी होती है। ऐसे में फिल्म कमाई के लिहाज से बहुत सफल साबित होगी, इसकी गुंजाइश कम ही है। ये क्रिटिकली एक्लेम्ड फिल्म तो साबित हो सकती है, लेकिन कमाई की उम्मीद करना बेमानी होगी। यहाँ का दर्शक वर्ग ऐसी गंभीर फिल्में कम ही पसंद करता है। हाँ, अगर उस पर कुछ विवाद हो जाए तो कमाई छप्पड़ फाड़ होती है। The Kashmir files और the Kerala story ऐसी कुछ फिल्में थी जिनके सब्जेक्ट तो सीरियस ही थे, लेकिन उन पर विवाद ऐसा हुआ कि दोनों ही फिल्मों ने कमाई के नए रिकॉर्ड बना डाले। फिल्म को लेकर लोगों का रिस्पॉन्स ठंडा हो रहा है। फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन महज 35 लाख रुपए ही जा रहा है, जो इस फिल्म का भविष्य तय करने के लिए काफी है। इसमें कोई दो राय नहीं कि फिल्म को टीम ने नेक नियत और बड़ी बहादुरी से बनाया है। एक आतंकवादी बनने के लिए किस तरह युवाओं को बरगलाया जाता है, कैसे कैसे हथकंडे अपनाए जाते हैं, इस विषय को फिल्म पूरी गंभीरता से उठाती है। लेकिन अगर लोग इसे देखें ही नहीं तो कहीं ना कहीं उद्देश्य निरर्थक ही साबित होता है, क्योंकि ऐसी फिल्मों का उद्देश्य अवार्ड जीतना नहीं बल्कि लोगों की मानसिकता बदलने, उन्हें गलत रास्ते पर जाने से बचाने में है। ये सच है कि आतंकवादी ना तो पैदा होते हैं ना तो यूं ही बनाया जाया करते हैं, बल्कि एक बेहद लंबी प्रक्रिया होती है जिसे ब्रेन वॉश कहा जाता है। सरल शब्दों में कहें तो दिमाग में पहले से मौजूद डेटा को पूरी तरह डिलीट करके नया और मन मुताबिक डेटा फीड करना ही ब्रेन वॉश है। उन्हें सिखाया जाता है कि लालच दिया जाता है कि अगर वो कुर्बान हो गए तो उन्हें सीधे जन्नत नसीब होगी, और जन्नत एक ऐसी काल्पनिक दुनिया है जहां उन्हें वो सब मिलेगा जो उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा होगा। जन्नत में मिलने वाली 72 हूरें भी वही लालच है जिसके लिए मासूम निर्दोष लोगों की जान लेने में इन आतंकवादियों के हाथ जरा भी नहीं कांपते। ये फिल्म यही मैसेज देने का काम करती है। साल 2002 में इंडोनेशिया के बाली में हुए बम धमाके में 200 से ज्यादा लोग मारे गए थे। इस धमाके के गुनहगार आतंकी अली अमरोजी को जब सजाए मौत की सजा दी जा रही थी, वो तब भी मुस्कुरा रहा था। उसका कहना था कि वो शहीद हो रहा है और उसे जन्नत मिलेगी। असल में आतंकवादी बनने और आतंक फैलाने के पीछे सबसे बड़ा मकसद और लालच ही यही है, जन्नत। 90 के दशक के आखिर में एक पाकिस्तानी पत्रकार नसरा हसन ने फलस्तीनी आतंकियों के कैंप में सुसाइड बॉम्बर बनने की ट्रेनिंग ले रहे 250 से ज्यादा लोगों से बात की थी और इस बातचीत में बेहद चौंकाने वाले खुलासे हुए थे। ट्रेनिंग ले रहे इन लोगों को लगता था कि धमाके के दूसरी तरफ जन्नत और जन्नत में वो सब कुछ है जो चाहते हैं। शहादत के लिए तैयार किए जा रहे इन युवाओं को बताया जाता है कि शहीद होने पर बहने वाली खून की पहली बूंद ही उनके सारे पाप धो देगी और फिर उन्हें जन्नत नसीब होगी, जहां पहुंचते ही 72 हूरें उन्हें अपने आगोश में ले लेंगी। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल या असफल हो सकती है, लेकिन फिल्म का सब्जेक्ट और मैसेज समझने की जरूरत सभी को है। आज का युवा गलत जानकारियों के चलते भटक सकता है। ऐसे में फिल्म उन्हें सही रास्ता दिखाने का काम कर सकती है। हमारा इरादा इस वीडियो के जरिए किसी की भी भावनाओं को ठेस पहुंचाने का कतई नहीं है, बल्कि हम चाहते हैं कि वो युवा जो गलत और भ्रामक जानकारी के चलते गलत रास्ते पर चले जाते हैं, उन्हें सही रास्ते पर लाया जाए या गलत रास्ते पर जाने से पहले ही रोक दिया जाए, क्योंकि कोई भी ईश्वर आतंकवाद का समर्थन नहीं करता। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। वनडे वर्ल्ड कप ये सिर्फ एक ट्रॉफी की जंग नहीं है, ना ही ये महज कामयाबी का सबूत है। वर्ल्ड कप तो गाथा है कुर्बानियों की,
You miss, I hit. Gautam Gambhir मात्र 3 रन दूर थे अपने शतक से।
दास्तान है हार कर जीतने वाले बाजीगरों की,
Dhoni finishes off in style. A magnificent strike into the crowd.
इतिहास है जोकर्स के विनर्स बनने की, तो वजह है चैम्प्स के चोकर्स बनने की।
Someone's got to get to it. Oh, they've knocked it over.
ये बात कुछ चंद मैचों की नहीं, बल्कि ये बात है 4 सालों के लंबे इंतजार की।
आया वर्ल्ड कप मारे देश रे।
क्योंकि अब वर्ल्ड कप के कुल 12 हफ्ते बचे हैं, इसलिए वनडे वर्ल्ड कप का welcome जश्न के साथ जरूरी है। हर मैच को जीना जरूरी है,
है प्रचंड बोल मस्त।
लेकिन उससे पहले जरूरी है बीते वर्ल्ड कपों की कहानी को ताज़ा करना, ये समझना कि वनडे क्रिकेट कहां से कहां तक आया है। इसलिए naarad tv खास क्रिकेट के दीवानों के लिए लेकर के आ रहा है एक बेहद ही नायाब पेशकश, एक ऐसी सीरीज जिसमें हर संडे सिलसिलेवार ढंग से 1975 से लेकर 2019 तक हुए हर वर्ल्ड कप की कहानी विस्तार से आपसे साझा करेंगे। एक ऐसी सीरीज जिसकी दूसरी मिसाल आपको यूट्यूब की हिस्ट्री में नहीं मिलेगी। एक ऐसी सीरीज जिसके जरिए हम एक झलक में वनडे क्रिकेट के डेवलपमेंट को बारीकी से समझ लेंगे। तो आप सब तैयार हो जाइए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करने के लिए तैयार रहिए 16 जुलाई से शुरू होने वाली naarad tv की खास series world cup in a glance को।